नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज की इस ऑडियो फ़ाइल में हम मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। मुगल साम्राज्य में कुछ महान, बहुत बड़े बड़े शासक हुए जिनके बारे में ज़्यादा परीक्षा में पूछा जाता है। उनमें सबसे पहले बाबर आता है। बाबर का बेटा हुमायूं हुमायूं का बेटा अकबर और अकबर का बेटा जहांगीर। जहांगीर के बाद उनका बेटा शाहजहाँ हुआ। शाहजहाँ के बाद औरंगज़ेब। तो ये वो शासक हैं जिन्होंने लंबे समय तक शासन किया और कुछ ऐसे कार्य भी किए जिनको आज हम इतिहास में पढ़ते हैं। तो आज मुगल साम्राज्य की नींव रखने वाले बाबर के बारे में हम मुख्य बातें जानेंगे। देखिए, बाबर का जो कार्यकाल है वो रहा है 1526 ईस्वी से 1530 ईस्वी तक। जहीरुद्दीन बाबर का जन्म 24 फरवरी चौदह में फरगना में हुआ था। तो बाबर का पूरा नाम क्या था? जहीरुद्दीन बाबर था। और उसका जन्म कहाँ हुआ था? फरगना में। बाबर के चार पुत्र थे, हुमायूं, कामरान, अस्करी तथा हिंदाल। बाबर ने प्रथम बार भारत पर आक्रमण 1519 ईस्वी में यूसुफ जइयों के विरुद्ध किया था। परंतु उसका प्रथम महत्वपूर्ण आक्रमण 1526 ईस्वी में हुआ। 1526 ईस्वी में आप लोग जानते हैं क्या हुआ था? बहुत ही फ़ेमस युद्ध पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। आगे देखिए, बाबर भारत में मुगल वंश का संस्थापक था। वह मध्य एशिया स्थित फरगना का शासक था। बाबर के पिता का नाम उमर शेख मिर्ज़ा तथा माता का नाम कुतलू गनीर खानम था। वह अपने पिता की तरफ़ से तैमूर का पांचवां तथा माता की तरफ़ से चंगेज खां का चौदहवां वंशज था। बाजौर एवं मीरा के किले पर 1518-19 में जो युद्ध हुआ था, बाबर ने सर्वप्रथम तोप व बंदूक का प्रयोग किया था। बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में इब्राहिम लोधी को हराकर भारत पर मुगल वंश की स्थापना की। खानवा का युद्ध। देखिए, बाबर के चार प्रसिद्ध युद्ध हैं, जिनमें पानीपत की लड़ाई आती है प्रथम, फिर खानवा का युद्ध, फिर चंदेरी का युद्ध और फिर घाघरा का युद्ध। ये चारों युद्ध लगातार हैं। जैसे पानीपत का युद्ध हुआ था 1526 ईस्वी में, खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में, चंदेरी का हुआ फिर 28 में और घाघरा का हुआ उनतीस में। इस तरह से इसको याद करने का एक शॉर्ट फॉर्म भी होता है, जिसको कहते हैं कि जैसे पानीपत का प्रथम युद्ध है, उसको कहते हैं भी पानी पिया, खानवा से खाना खाया, चंदेरी से चाय पी, घाघरा से घर गया। तो ये चारों युद्ध लगातार हैं। उसको शॉर्ट फॉर्म में याद करने का तरीका है, पानी पिया, खाना खाया, चाय पी, और घर गया। तो खानवा का युद्ध पंद्रह ईस्वी में बाबर ने राणा सांगा को हराया और गाजी की उपाधि धारण की। चंदेरी का युद्ध पंद्रह ईस्वी में बाबर ने मेदिनी राय को पराजित किया इसमें और घाघरा का युद्ध जो पंद्रह में बाबर ने अफगान शासक महमूद लोधी को पराजित किया। बाबर ने तुर्की भाषा में अपनी आत्मकथा तुज़ुक-ए-बाबरी या फिर जिसे हम बाबरनामा भी कहते हैं, वो लिखी है। बहुत ही इम्पोर्टेंट पर्सन है ये बाबरनामा, तुर्की भाषा में लिखी गई है। बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में तोपखाना का प्रयोग किया तथा युद्ध में, युद्ध की नई नीति तुलुगमा नीति अपनाई। उस्ताद अली एवं मुस्तफ़ा बाबर का प्रसिद्ध तोपची थे। दोबारा से मैं रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उस्ताद अली एवं मुस्तफ़ा बाबर, ठीक है, के प्रसिद्ध तोपची थे। उस्ताद अली और मुस्तफ़ा दोनों ही क्या थे? बाबर के प्रसिद्ध तोपची थे जो तोपखाने को संभालते थे। बाबर की मृत्यु 1530 ईस्वी में आराम बाग आगरा में हुई। अकबर ने बाबर का मकबरा आगरा से काबुल स्थानांतरित करवाया। यानी कि उसके मरने के बाद, जब बाबर का मरने के बाद उसका जो मकबरा था, अकबर ने कहाँ पर भिजवा दिया? काबुल में भिजवा दिया। बाबर अपनी उदारता के कारण कलंदर के नाम से प्रसिद्ध था। ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है एसएससी में और दूसरी परीक्षाओं में भी कलंदर के नाम से कौन सा मुगल शासक प्रसिद्ध था? तो ये बाबर ही था जो कलंदर के नाम से प्रसिद्ध था। तो बाबर ने मुबइयान नामक पद्य शैली का विकास भी दोस्तों किया था। तो ये थे बाबर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो परीक्षा में आमतौर पर पूछे जाते हैं। इसी तरह की ऑडियो फ़ाइल हम दोस्तों लेकर आते रहते हैं जो आपकी परीक्षा उपयोगी जानकारी लिए हुए होती हैं। उम्मीद है आपको आज की ये फ़ाइल पसंद आएगी। पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much.